फ्रेंड्स, Kitchen Queen चैनल का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं समोसा चाट। समोसा की रेसिपी हम पहले ही से अपने चैनल पर डाल चुके हैं, वहाँ जाके देख लीजिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मटर ले लेते हैं। एक कप भर के एक गिलास से हम दे रहे हैं, आधा गिलास है। इसको रात भर फूलने के लिए दे दीजिए। पीला मटर है, अच्छा तरह से फूल जाएगा तभी बनाना शुरू कीजिएगा। देखिए इतना अच्छा से फूल चुका, अच्छा पानी से धो दीजिएगा साफ से। चलिए पहले कुकर को गर्म करते हैं। इसमें सारे मटर डाल देते हैं। तीन ही सीटी लगाइएगा अगर आपको गला हुआ पसंद है तो, ज़्यादा कड़ा कड़ा मटर अगर पसंद नहीं है। अगर खाना कड़ा खाना चाहते हैं तो दो सीटी लगाइएगा, थोड़ा सा हल्का फुल्का हम लोग जैसा गला खाना पसंद करते थे तीन सीटी लगाइएगा। और पानी इसमें डबल दे दीजिएगा, यानी दो गिलास भर के, मतलब आधा किलो पानी डालिएगा एकदम अच्छा से। आलू को अच्छा से छील दिए हैं, दो आलू है, अच्छा से कट कर दिए हैं। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। हल्दी कलर आने के लिए हमेशा मटर से पानी ऊपर रहता है हिस्सा तक, तभी अच्छा से मटर गलेगा। अब आँच को पहले तेज़ करके धीमा हल्का सा कर दीजिएगा, नहीं तो तेज़ आँच में लगाइएगा तो बहुत जल्दी जल्दी सीटी मार देगा, लेकिन गलेगा नहीं। या तीन सीटी लगाए हैं हल्का सा मीडियम आँच पे, एकदम अच्छा तरह से देखिए मटर गल चुका है, छिलका अलग अलग दिख रहा है। चलिए अब कढ़ाई गर्म करते हैं। तीन चम्मच तेल डाल देंगे। मीडियम साइज़ का चम्मच है, ज़्यादा बड़ा चम्मच नहीं है। जब तेल पूरा गर्म हो जाए तो एक चम्मच दरदरा कूटा हुआ लहसुन, एक चम्मच अदरक, हरी मिर्च दस पीस है। तीखा रहेगा तभी चाट में स्वाद आता है, मज़ा आता है खाने में। हल्का सा जैसे कलर चेंज होने लगेगा उसमें प्याज कट कर दीजिए। एक बड़ा प्याज लिए हैं, इसको पतला पतला कट कर दिए मैगी प्याज, अच्छा से भून लीजिएगा। आँच को बिल्कुल धीमा करें, ज़्यादा तेज़ बिल्कुल ना करें, इससे सारे तेल जल जाएँगे। धीमा धीमा आँच में बहुत अच्छा से भुनना आएगा। हल्का सा कलर चेंज हो रहा है, देख लीजिए, गोल्डन कलर हो गया है। अब इसमें प्याज हम दो छोटा छोटा डाल दिए हैं, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा, क्योंकि हम लोग का चाट थोड़ा सा है इसलिए थोड़ा सा ही डाल रहे हैं टमाटर। कुछ अच्छा बनाने के लिए मेहनत करना पड़ता है, इसलिए मेहनत करिए तभी अच्छा चीज़ खाइएगा। कुछ कुछ नया नया डिश बनाते जाइए। रोटी चावल कितना खाइएगा, बीच बीच में कुछ अच्छा अच्छा डिश खाइए। तो हम लोग चाट रखे हैं, यहाँ चाट बना रहे हैं। तेज़ आँच पे टमाटर को भूनिए, कभी भी आँच धीमा करके टमाटर मत भूनिएगा, ऐसे टमाटर नहीं गलेगा। अब इसमें जो उबला हुआ आलू था इसको हम डाल के मिक्स कर देंगे अच्छा से, मैसर की सहायता से मैश करेंगे अभी।
अच्छा से इसे भून लीजिए। देखिए इस तरह से मैसर से मैश कर देंगे। चाट बनाने का रेसिपी पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें, कमेंट में बताएँ। सबसे ज़्यादा मेहनत मोमो में था। चाट वगैरह में तो कोई मेहनत नहीं, ना चाट ना पास्ता, इस समय कोई भी मेहनत नहीं है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत टेस्टी भी लगता है खाने में, मज़ा आ जाता है। ठेले का स्वाद अगर घर पे मिल जाए तो क्या बात है। ये सब छोटे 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 ठेले पे मिलता है। इसका रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनाता है ठेले वाला। इस तरह से एक बार ज़रूर आप बनाइए, ट्राई कर सकते हैं। घर बैठे ठेले का स्वाद आपको मिल जाएगा। इस तरह से बनाते बनाते उलट पुलट कर धीरे धीरे चलाते जाइए। जब पूरा टमाटर गल जाए, अच्छा अच्छा से गल के मिल जाए, बराबर हो जाए, तो उसमें हम लोग मटर का जितना हम लोग उबाले थे सब डाल देंगे ग्रेवी इसमें। अच्छा तरह से फिर इसे मिलाएँगे। अगर गलती से कभी पानी आपका कम जाए तो आप पानी फ़ौरन खोला करके इसमें डालिएगा, कच्चा पानी कभी यूज मत कीजिएगा। इस तरह से अच्छा से मिलाइए। देखिए हम हल्का सा गर्म पानी खोला करके दे रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा गाढ़ा ग्रेवी हो जाएगा, इसलिए जो भी कुकर में लगा हुआ रहेगा सब इसमें मिल जाएगा। पहले आँच को तेज़ कर देते हैं, जब खोलने लगेगा तब चलिए हम लोग यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च देते हैं जो कि तीखा नहीं रहता है। जीरा पाउडर भर भर के चम्मच से दे रहे हैं, काला नमक दे रहे हैं, डेढ़ चम्मच जीरा पाउडर, काला नमक एक चम्मच स्वाद अनुसार दीजिएगा, धनिया पाउडर भी ज़रूर दीजिएगा, एक चम्मच गरम मसाला भी दिए हैं छोटी चम्मच से आधा चम्मच, और सभी को अच्छा से मिला दीजिए। इस तरह से लगातार चलाते जाइए, चाट का मज़ा दुगना हो जाएगा सभी मसाले अच्छा से डालिएगा तो। ये है गरम मसाला, छोटी चम्मच से ही दीजिएगा, ज़्यादा मत दीजिएगा। और कस्तूरी मेथी का यहाँ भी यूज कर रहे हैं क्योंकि हमेशा छोटे ठेले वाले कस्तूरी मेथी, धनिया पत्ती सभी चीज़ डालते हैं। यहाँ पर कस्तूरी मेथी दे रहे हैं। देखिए अच्छा से उबल रहा है ना, क्योंकि आज हम तेज़ किए हुए हैं। इस तरह से गाढ़ा होने दीजिए, आज को भी धीमा नहीं करेंगे। चलिए हमारा चाट बन के रेडी हो चुका है। अब हम समोसा बनाए हैं वो डाल रहे हैं। मीठी चटनी भी बना के रखे हैं, पापड़ी भी बना के रख दिए। पापड़ी बना के बाद में हम आपको वीडियो दे दे देंगे अपने चैनल पे।
मीठी चटनी भी बनाए, उसका भी वीडियो दे दिए हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। मीठी चटनी दीजिए भर के एक चम्मच से अच्छा तरह से, तभी तो तीता खट्टा टेस्टी मज़ा आएगा। और दही दीजिए, घर का दही जमा के रखे हुए वो दिए हैं। दही थोड़ा खट्टा रहने दीजिएगा तब मज़ा आ जाएगा खाने में। यहाँ पर चटनी बादाम वाला पुदीना का पत्ता का चटनी और धनिया पत्ती का चटनी मिक्स बनाए हैं, वो डाल रहे हैं। पापड़ी है घर का बना, सारे चीज़ घर में बनाए हैं। उसके बाद हम चाट बनाने बैठे हैं। फिर भी बहुत कम मेहनत लगा, लेकिन बहुत टेस्टी बनाया। इस तरह से मेहनत कीजिए, अगर कोई चीज़ अच्छा बन जाता है तो खाने में मज़ा आ जाता है। बस यहाँ पे सेव बना के डाल रहे हैं इस पर से। जितना सामान इसमें डालिएगा चाट का स्वाद उतना चार गुना ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा इस तरह से। और थोड़ा सा प्याज ऊपर से छीट दे रहे हैं, धनिया पत्ती से डाल के सर्व कर रहे हैं। और चलिए हम सर्व करके दिखाएँ, खाइए, एंजॉय कीजिए। ऊपर से जीरा पाउडर दे रहे हैं, थोड़ा सा काला नमक दे रहे हैं, थोड़ा सा फिर से मिर्ची पाउडर दे रहे हैं। अगर स्पाइसी खाना चाहते हैं तो मिर्ची ज़रूर डालिए।